Hello everybody, this is Rahul Upadhyay signing in. ये CLASS 2 के लिए है। हम CLASS 2 के लिए हिंदी विषय लेके आए हैं आज, जिसमें हम पहला चैप्टर करेंगे जिसका नाम है भाषा और वर्ण भेद। तो स्टार्ट करते हैं। भाषा। हम अपने मन में बहुत सी बातें सोचते हैं। जी हाँ, हम तो अपने मन में बहुत सारी बातें सोचते हैं, पर क्या होता है, कभी-कभी हम चाहते हैं कि हमारे मन की बात और लोग भी जानें। ऐसा होता है कि हम सिर्फ अपने मन में ही नहीं रखते हैं, हम उसे दूसरों को ही बताना चाहते हैं। तो तब हम क्या करते हैं, इसके लिए हम क्या करते हैं, देखिए, मैं आज मेले में जाऊंगा। इस लड़के के मन में कुछ बात आई, ये सोच रहा था कि ये मेले में जाएगा, पर इसकी इच्छा हुई कि ये किसी और को बताए, अपने दोस्त को बताए। तो इसने बताया, मैं आज मेले में जाऊंगा। और यहाँ पर भी देख सकते हैं एक और उदाहरण है, अच्छा मैं तो कल देख आया, यानी कि इसने भी अपनी भावना बता दी कि ये तो देख आया। ठीक है, अब देखते हैं आगे। यहाँ दो बच्चे आपस में बात कर रहे हैं। ये दोनों बोलकर अपने मन की बात कह रहे हैं। तो अब इस दोनों उदाहरणों से हम समझ गए कि भाषा किसे कहते हैं। अगर नहीं समझे तो ये हम पढ़ लेते हैं, आगे लिखा हुआ है, अपनी बात प्रकट करने का साधन भाषा कहलाता है। यानी कि हम जो भी कहना चाहते हैं उसको हम अगर हम कह देते हैं उसी को भाषा कहते हैं। चलिए हम आगे भाषा के रूप के बारे में पढ़ते हैं। भाषा का प्रयोग हम मुख्यतः दो प्रकार से करते हैं। जी हाँ, दो प्रकार से करते हैं। एक करते हैं बोलकर तथा लिखकर। एक बोलकर करते हैं और एक लिखकर करते हैं। इसीलिए भाषा के दो रूप होते हैं, एक होता है मौखिक और दूसरा होता है लिखित। तो मौखिक भाषा देख लेते हैं किसे कहते हैं। मौखिक भाषा बातचीत में प्रयोग की जाने वाली भाषा मौखिक भाषा कहलाती है। हम जो बोलते हैं, एक दूसरे से बात करते हैं, तो हम शब्द का प्रयोग करते हैं, तो उसी को हम क्या कहते हैं, मौखिक भाषा कहते हैं। तो बात करने में आप पहला उदाहरण देख लीजिए। यहाँ पर बात जब हम करते हैं तो मुंह से शब्द और वाक्य हमारे निकलते हैं, उच्चारित होते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, मौखिक भाषा कहते हैं। जब हम भाषण देते हैं तो हम शब्दों का प्रयोग करते हैं, उसे भी मौखिक भाषा ही कहते हैं। जब हम अपने विचारों को बहुत लोगों के सामने प्रकट करते हैं और हम गाना गाकर भी अपने विचारों को प्रकट कर सकते हैं, अपनी भावना दिखा सकते हैं। तो ये भी एक मौखिक भाषा का उदाहरण है। अब हम इसमें है लिखित भाषा। हम अपने मन की बात लिखकर भी प्रकट करते हैं। भाषा के इस रूप को लिखित भाषा कहते हैं। जब हम अपने मन में जो कुछ बातें हैं वो सोच लेते हैं और उसको बोल कर नहीं, सिर्फ हम लिखकर ही प्रकट करते हैं, तो उसे क्या कहते हैं? लिखित भाषा कहते हैं। जैसे इस पिक्चर में आप देख सकते हैं, लिखित भाषा का प्रयोग होता है लिखने में, लिख रहा है लड़का, और यहाँ पर इसको पढ़ने में, यानी कि जब लिखित भाषा को कोई पढ़ता है तो वो एक लिखित भाषा का स्वरूप ही होता है। ठीक है, आगे देखते हैं पढ़ाने में, लिखने में, पढ़ने में और पढ़ाने में, इन सभी में लिखित भाषा का प्रयोग होता है। जब हम लिखते हैं तो लिखित भाषा का प्रयोग करते हैं, पढ़ते समय हम अक्षरों को देखकर पढ़ते हैं, लिखे हुए अक्षरों को देखकर। लिपि किसे कहते हैं? लिपि क्या होती है? लिपि बोलते समय हमारे मुंह से जो कुछ ध्वनियाँ निकलती हैं, उन ध्वनियों को लिखने के लिए कुछ विशेष चिन्ह होते हैं, इन चिन्हों को लिपि कहते हैं। देखिए, हिंदी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। ठीक है, यानी कि लिपि किसे कहते हैं? जब हमारे मुंह से कुछ ध्वनियाँ निकलती हैं तो उसका कुछ चिन्ह होता है, जिस इस तरीके से हम उस चिन्ह को लिखित रूप में भी स्पष्ट करके लिख लें, तो उसी को कहते हैं लिपि। तो बच्चों ध्यान रखना, बोली हुई तथा लिखी हुई केवल वो ही बात भाषा होती है जिसका कोई अर्थ निकाला जा सकता हो। यानी कि कुछ ऐसी बात हम बोलते हैं जिसका कुछ मतलब नहीं निकलता है और कोई सामने वाला नहीं समझ पा रहा है, तो भाषा का स्वरूप अच्छा नहीं होता है, वो भाषा नहीं कहला सकती है। तो आशा है आपको ये VIDEO अच्छी लगी होगी और समझ में आया होगा। तो मिलते हैं अगले VIDEO में।